हेलो प्यारे बच्चों, DoubtHut चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा सातवीं गणित के अध्याय ग्यारह को, परिमाप और क्षेत्रफल। इस वीडियो में बच्चों हम इसका introduction करेंगे। इस पूरे चैप्टर के अंदर जो जो सूत्र प्रयोग होंगे उन सब के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। बच्चों हम पहले पढ़ेंगे कि परिमाप और क्षेत्रफल होता क्या है। परिमाप से मतलब होता है बच्चों किसी भी आकृति, कोई भी आकृति है, उस आकृति के जो सीमा है, उसकी जो बाउंड्री है, उसकी कुल लंबाई कितनी है वो कहलाती है उसका परिमाप। जैसे हम ये एक आकृति लेते हैं ए बी सी डी, एक वर्ग है, तो परिमाप से मतलब होगा इसकी जो भुजाएं हैं इन सभी भुजाओं का जोड़, इसकी जो सीमा है, बाउंड्री है जो, उनका जोड़। यानी यहाँ से हम शुरू करें ए से, तो ए से बी की लंबाई, फिर बी से सी की, सी से डी की और डी से ए की, ये कुल लंबाई कहलाएगी इसका परिमाप। या ये कह सकते हैं कि इसकी चारों भुजाओं का जोड़, ये होता है परिमाप। किसी भी आकृति की सभी भुजाओं का जोड़ या सभी भुजाओं की लंबाई का जोड़ क्या कहलाता है, उसका परिमाप। परिमाप किसी भी बंद आकृति के चारों ओर की दूरी है वो क्या कहलाएगी, परिमाप। परिमाप किसी बंद आकृति के चारों ओर की दूरी है, ये बंद आकृति है, इसके चारों ओर की ये दूरी, ये क्या कहलाएगी, इसका परिमाप। या ये कह सकते हैं हम कि ए बी जमा बी सी जमा सी डी जमा डी ए, ये हो जाएगा इस आकृति का परिमाप। अब बात करते हैं क्षेत्रफल की। अब क्षेत्रफल से हमारा मतलब होता है किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरा गया कुल भाग, या किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए तल के क्षेत्र को क्या कहेंगे, क्षेत्रफल। इसको इस तरह समझिए, जैसे हमारे पास ये एक ए बी सी डी एक वर्ग है, हम बात करें इसके क्षेत्रफल की, तो क्षेत्रफल से हमारा मतलब होगा इसके अंदर का ये सारा भाग, इस वर्ग के अंदर का, इसकी जो भुजाएं हैं इनके द्वारा जो भाग घेरा गया है, ये अंदर का जितना भी भाग है सारा ये, ये कहलाएगा इसका क्षेत्रफल। तो हम ये कह सकते हैं कि एक बंद आकृति द्वारा घेरा गया भाग क्या कहलाएगा, क्षेत्रफल। सबसे पहले हम लेते हैं वर्ग को। वर्ग का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है भुजा गुणा भुजा। वर्ग के अंदर चारों भुजाएं होती हैं बराबर, तो भुजा गुणा भुजा, ये होता है क्षेत्रफल निकालने का सूत्र। फिर होता है वर्ग का परिमाप।
वर्ग का परिमाप निकालने का क्या सूत्र होगा? तो वर्ग का परिमाप निकालने का सूत्र है इसकी चारों भुजाओं का जोड़, या ये कह दें कि एक भुजा को हम गुणा कर दें चार से, भुजा गुणा चार या चार गुणा भुजा, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती समान। तो चारों भुजाओं को हम जोड़ें या एक भुजा को चार से गुणा करें, एक ही बात है, तो चार गुणा भुजा। अब बात करते हैं हम आयत की। यह आकृति बना ली मैंने आयत की। आयत में लंबाई और चौड़ाई अलग अलग होती हैं, आमने सामने की भुजाएं क्या होंगी? बराबर, लंबाई चौड़ाई क्या होंगी? अलग अलग। पहले हम क्षेत्रफल का सूत्र कर लेते हैं। आयत का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। लंबाई को चौड़ाई से गुणा कर देंगे तो क्षेत्रफल हमारे पास आ जाएगा। अब हमें निकालना है आयत का परिमाप। आयत का परिमाप निकालने का सूत्र है दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई। लंबाई चौड़ाई में दी मिलेगी, उन दोनों को जोड़ के दो से क्या कर देंगे? गुणा, तो हमारे पास आयत का परिमाप आ जाएगा। समांतर चतुर्भुज की आकृति इस प्रकार की होती है। समांतर चतुर्भुज किसे कहेंगे हम? एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर और समांतर हों। आमने सामने की भुजाएं बराबर हों और क्या हों? समानांतर हों, वो कहलाएगा समांतर चतुर्भुज। इसका अगर हमें परिमाप निकालना है तो बच्चों परिमाप का तो सूत्र सभी के लिए एक समान ही है कि सभी भुजाओं का जोड़ कर देंगे, ए बी जमा बी सी जमा सी डी जमा डी ए। अगर हमें निकालना है इसका क्षेत्रफल, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है आधार गुणा ऊंचाई। हमें आधार दिया मिलेगा और ऊंचाई दी मिलेगी, तो हम उससे निकाल देंगे उसका क्षेत्रफल। ए एच को हम मान सकते हैं ऊंचाई, आधार हो जाएगा सी डी, तो हम कहेंगे सी डी गुणा ए एच। अब हम बात करते हैं त्रिभुज के बारे में। त्रिभुज की परिभाषा बच्चों क्या होती है? त्रिभुज तीन भुजाओं से बनी बंद आकृति क्या कहलाती है? त्रिभुज। तीन भुजाओं से बनी बंद आकृति हो जाएगी त्रिभुज। हम एक त्रिभुज बना लेते हैं। ये हमारे पास एक त्रिभुज है ए बी सी। हमें अगर निकालना है इसका परिमाप, तो परिमाप का सूत्र तो वही है बच्चों, सभी भुजाओं का जोड़। हम लिख देंगे सभी भुजाओं का योग, वही क्या होगा इसका सूत्र। इसकी सभी भुजाओं को हम जोड़ देंगे तो हमारे पास इसका परिमाप आ जाएगा। ये कह सकते हैं कि हम ए बी जमा बी सी जमा ए सी या सी ए, ये हो जाएगा इसका परिमाप। अगर हमें निकालना है इसका क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल का सूत्र होता है बच्चों एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई।
यहाँ पर आप ध्यान देना, आधार गुणा ऊंचाई का आधा किया गया है। आधार गुणा ऊंचाई क्षेत्रफल होता है समांतर चतुर्भुज का, यहाँ पर है आधार गुणा ऊंचाई का आधा। तो ये कह सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है और एक त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, उन दोनों में क्या संबंध है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। तो हम यहाँ से ये भी कह सकते हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होगा समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का आधा। इन दोनों में संबंध है। तो हमें त्रिभुज के अंदर ऊंचाई दी मिलेगी, यहाँ पर ऊंचाई है ए एच, आधार हो जाएगा बी सी। तो यहाँ से इस आकृति से अगर हम देखें तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हमारे पास हो जाएगा एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। आधार हमारे पास है बी सी और ऊंचाई हमारे पास है ए एच। ऊंचाई बच्चों हमेशा लंबवत होती है, बिल्कुल खड़ी होती है, सीधी होती है। लंबाई कभी भी हम आड़ी तिरछी नहीं मापते, लंबाई हमेशा लंबवत सीधी मापते हैं। चौथी आकृति बच्चों हमारे पास है वृत्त की। वृत्त का क्षेत्रफल या परिमाप हम कैसे निकालेंगे, पहले हम आकृति बना लेते हैं। ये हमारे पास एक वृत्त की आकृति है। वृत्त कोई भी गोल चीज वृत्त कहलाती है। जैसे कि हम कह सकते हैं साइकिल का टायर है, स्कूटर का टायर है, हाथ में पहने जाने वाला कंगन है, ये सब क्या है, वृत्त की शेप के हैं, वृत्त की आकृति के हैं। तो वृत्त की परिधि और वृत्त का परिमाप, इसको समझो। तो बच्चों जो परिमाप होता है वो वृत्त के केस में क्या कहलाएगा, परिधि। हम वृत्त के परिमाप को वृत्त की परिधि कह सकते हैं। वृत्त का परिमाप ही क्या होता है, वृत्त की परिधि। अगर हम यहाँ पर वृत्त की परिधि की बात करते हैं तो एक तरह से हम वृत्त का परिमाप की बात कर रहे हैं, आपको ये मान के चलना है। तो वृत्त की परिधि या वृत्त का परिमाप निकालने का जो सूत्र है वो हो जाएगा दो पाई आर, जहां पर आर क्या होती है, आर होती है त्रिज्या। ये है हमारी आर। वृत्त के ऊपर, वृत्त की परिधि पर कोई भी बिंदु से केंद्र की दूरी क्या कहलाएगी, त्रिज्या आर। आर में दी मिलेगी तो परिधि हो जाएगी दो पाई आर, दो गुणा पाई गुणा आर. पाई होता है उसका मान होता है बाईस बटे सात या दशमलव में कह सकते हैं तीन दशमलव एक चार। ये होता है वृत्त का परिमाप या वृत्त की परिधि। अब बात करते हैं हम वृत्त के क्षेत्रफल की।
क्षेत्रफल निकालने का सूत्र है बच्चों पाई आर स्क्वायर या पाई आर का वर्ग, जहां पर आर त्रिज्या है, पाई का मान बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार, तो पाई आर का वर्ग ये हो जाएगा वृत्त का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र। तो बच्चों इस तरह से हम सभी आकृतियों के क्षेत्रफल या परिमाप आसानी से निकाल सकते हैं। आपको परिमाप में और क्षेत्रफल में अंतर मालूम होना चाहिए। परिमाप से मतलब होता है किसी भी बंद आकृति के चारों ओर की दूरी, और क्षेत्रफल से मतलब होता है किसी भी आकृति द्वारा घेरा गया कुल भाग, वो कहलाएगा उसका क्षेत्रफल। यहाँ पर हमने सभी आकृतियों के क्षेत्रफल और परिमाप निकालने के सूत्र हैं वो याद कर लिए हैं। अब हम करेंगे प्रश्नावली ग्यारह दशमलव एक।